स्टूडेंट्स अमीद करता हूँ आप लोग हैरियस से होंगे हादर हूँ MF English Center से तो स्टूडेंट्स आज हमारा जो टॉपिक है वो है Forces and Kinetic Theory तो इसमें हमने ये समझना है कि लिक्विट किस तरह से गैस बनता है या Gas किस तरह से Solid बन जाती है तेखें अगर मैं आपको बोलूँ कि ये आपके पास पानी है इसे आपने बरफ बनाना है तो आपका जवाब यही होगा कि इसे फ्रीच में रख दें बरफ बन जाएगी लेकिन उसके पीछे Science क्या होती है ये नहीं पता होता क्यूंके हमने ये topic शाएद पढ़ा नहीं होता या अगर पढ़ा होता है तो इतनी अची तरीकते समझा नहीं होता है जिससे हमें पता चल सके कि ये हुआ तो हुआ कैसे तो इंशालला आज के lecture के बाद आपको ये बात पता चल सकेगी कि solid किस तरह liquid बनता है liquid किस तरह से gas बन जाता है यह gas किस तरह से solid और liquid किस तरह से solid बन जाता है तो यह तमाम चीज़ें इंशालला आज की वीडियो में आपको समझ में आ जाएंगी तो forces and kinetic energy यह आज का जो है हमारा topic होगा तो topic शुरू करने से पहले मैं आपको कहूंगा कि अगर आप group में add होना चाहें तो contact कर लीजिएगा WhatsApp नमबर स्कीन पर आ रहा है बहुत से बच्चे यह कहते हैं कि sir group में जो है वो किस तरह से add होंगे तो WhatsApp नमबर पर contact करा करें fees जो है वो पूरे साल की है जिसमें आपको notes, video lectures और PDF, book up PDF और guides और तमाम चीज़े of solve और जो भी चीज़े हैं वो इसी जो है वो fees में आपको मिल जाएगी आखर में मैं आप से कहूंगा कि चैनल जरूर सब्सक्राइब कीज़ेगा bell icon जरूर पैस कीज़ेगा तो चलें आपने lecture को शुरू करते हैं तो देखें यहां पर कहा जा रहा है कि why some materials are solid and liquid while other are gases at room conditions तो यहां पर पूछा जा रहा है कि क्यूं कुछ materials जो है वो solid होते हैं और liquid होते हैं और कुछ materials ऐसे क्यूं होते हैं जो कि room temperature पे gases होती है तो एक खास condition है जिसको यह तमाम चीज़े जो है वो follow करती है अब देखें यहां पर जो है मैं आपके सामने एक rough diagram बनाता हूँ यह हमारे पास molecules हैं जिसे मैं छोटा छोटा ड्रो कर रहा हूँ तो यह जो है एक दुसरे से काफी दूर है तो यह किस चीज़ को बता रहा है दर्मियान forces बहुत weak है क्यों क्योंके यह random motion कर रहा है इनकी kinetic energy इन molecules की kinetic energy ज्यादा है आपको पता है कि जब भी कोई चीज़ motion करती है तो उसके पास kinetic energy होती है जिसका हमारे पास formula होता है half mv square तो kinetic energy होती है अच्छा अब यही molecules जो है वो एक दूसरे के करीब करीब है एक दूसरे से बिलकुल चिपके वे नहीं है लेकिन करीब करीब है ठीक है ऐसे करीब करीब है देखें इधर जादा distance था और इधर जो है वो कम distance है ठीक है तो यह हो गया आपके पास liquid L I Q U I D यह हो गया liquid ठीक है अब यही molecules एक दूसरे से बहुत अच्छी तरीके से जुड़े वे है ठीक है ऐसे pattern में जुड़े वे है तो यह हो गया आपके पास solid यह क्या हो गया आपके पास solid हो गया अच्छा यह एक दूसरे से जुड़े वे क्यों है क्योंकि इन molecules के दर्मियान जो है वो वेंड़ा वैलन्स फोर्स बहुत ज्यादा strong है और molecules आपस में जुड़ गए है liquid में ये force कम होती है लेकिन मौजूद होती है इसलिए liquid के molecules एक दूसरे से थोड़ा दूर दूर तो होते हैं लेकिन इतना दूर नहीं होते हैं कि वो एक दूसरे से पर force ना लगा सके है होते हैं करीब करीब लेकिन थोड़ा दूर होते हैं अच्छा और gas में तो बहुत जादा दूर दूर होते हैं तो यहां पर यही चीज़ आपको समझाई जाएगी in detail के साथ ठीक है देखें क्या लिखावा है forces between the molecules are responsible for the different states of matter as well as for the physical properties तो यहां कहा जा रहा है कि forces जो होते हैं इन molecules के दर्मियान यह responsible होती है state के पर यानि अगर force ज्यादा है molecules के दर्मियान तो molecules आपस में एक दुसरे से चिपक के रहेंगे और solid बना लेंगे और इसके अंदर kinetic energy बहुत कम होगी वाइब्रेशन हो रही होगी ठीक है सिर्फ हलके हलके vibration हो रही होगी अच्छा अब यही molecules हैं इनके दर्मियान force थोड़ी weak हो गई हलकी हो गई हमने boil किया तो जिससे हलकी हो जाती है force ठीक हम इसी solid को boil करते हैं तो यह जो molecules है वो energy लेकर motion चुरू कर देते हैं हलका हलका करके तो क्या होता है solid liquid में आ जाता है यानि हमारे को force ज्याद force जो है वो weak हो जाती है kinetic energy molecules की बढ़ जाती है तो अब देखें यह इदर जो है वो kinetic energy बढ़ गई है force weak हो गई है तो यहाँ पर molecules एक दूसरे से थोड़ा दूर दूर चले गए हैं और यह liquid form में आ गया लेकिन हम चाह रहे हैं इसे gas बना लें तो हमने क्या कि अब boil यानि जो temperature है उसको और बढ़ा दिया तो temperature के और बढ़ाने से यह जो molecules से और ज्यादा motion करने लग गए और ज्यादा दूर दूर जाने लग गए एक दूसरे से जिससे force बहुत ज्यादा वीक हो गई और यह gas बन गए तो temperature के बढ़ने से यह state होगी फिर यह state आ जाईगी आपके पास और फिर यह और ज्यादा temperature बढ़ाएंगे तो यह जो आपके पास solid होगा वो गाया भी हो जाएगा हवा में वैपर बनकर उड़ जाएगा तो इस तरह से जो है वो solid liquid और liquid gas में आता है यह चीज जो है वो बहुत ज्यादा important है लेकिन जो पता नहीं होती जिसकी basic वज़य यह होती है कि इसके पीछे की science नहीं पता होती तो यह science इसके पीछे की यह होती है तो इसी चीज को थोड़ा और detail में हम study करते है according to book इसके बुक में इसको और study और detail में बताया गिया है तो lecture पूरा देखेगा ताकि यह बात आपको अच्छी तरह से समझ में आए अब कहा जाता है कि according to kinetic molecular models यानि जो पीछे हमने kinetic molecular models पर आता जिसे kinetic molecular theory भी कहते है या particular molecular models भी कहा जाता है तो उसमें हमें बताया गिया था molecules of gases have large kinetic energies as a result there are no force of attraction between them as a result molecules of gas can move freely and go further apart तो देखें यहाँ पर कहा जा रहा है कि यह जो molecules होते हैं gas के इनके दर्मियान जो हमारे पास force होती है attractive force या force of attraction जो जिसे vendor balance force भी कहा जाता है तो यह बहुत ही कम होती है या negligible ना होती है ना के बराबर ले लीजिए ठीक है जिसकी वज़ा से molecules एक दूसरे से दूर दूर रहते हैं molecules एक दूसरे से दूर दूर रहते हैं और motion करते रहते हैं और यह जो है वो इनकी kinetic energy ज्यादा होती है gas के molecules की kinetic energy क्या होती है आपके पास ज्यादा होती है तो अगर आपको कोई बोले कि गैस जो है वो सॉलिड क्यों नहीं होती या लिक्विड क्यों नहीं होती तो उसकी आप वज़ा बताएंगे कि इसके पास काइनेटिक एनरजी ज्यादा होती है और मॉलिक्यूल के दर्मियान जो फोर् तो मोलीक्यूल के दर्मियान आपको पता है डिससंस बहुत ज्यादा है तो आप इसे कंप्रेस भी कर सकते हैं यानि जो जगा है खाली जगाए है जब आप इसे दबाएंगे तो यह खाली जगा कम हो जाएगी अब आपके पास एक स्पेस है अगर आप जैसे के मैं यह कैप ब कैसे बंद बंद घाया तो इसी तरह से गैस के मोलीक्यूल के दर्मियान आप देख रहें कितना सादा जो है वो जगा मौझूत है तो आप इसे दबाएंगे तो यह मजीद दब जाएंगे तो यही वज़ा होती है कोई इसका कोई fix shape नहीं होता और इसका कोई fix volume नहीं होता तो जिस चीज में दालते हैं उस चीज की शेप ले लेते हैं अच्छा, boiling and melting point of gas are very, are also very low तो boiling point और melting point भी इसका बहुत लो होता है यानि ये बहुत जल्दी boil हो जाती है gas, यानि बहुत जल्दी vapor बनके उड़ जाती है because of this reason, तो इसके पीछे की reason, kinetic energy और force ही था kinetic energy और force ही था अच्छा, अब आगे पढ़ते हैं liquidity के बारे में जानते हैं इसी चीज, इसी force को रख कर the molecules of liquid as compared to that of the gas have less kinetic energy hence intermolecular force come into play तो जो gas के molecules होते हैं आप ये देख रहे हैं ये थोड़े करीब-करीब है तो इनके दर्मियान जो है वो attraction होती है liquid में तो नहीं, solid gas में तो नहीं होती है, होती भी है तो इतनी कम होती है कि negligible मानते हैं लेकिन liquid के molecules के दर्मियान जो है वो बहुत ही कम होती है ठीक है, यानि liquid के molecules के दर्मियान थोड़ी attraction ज्यादा होती है ज्यादा दूर नहीं जाने देते, क्यों? क्योंकि इनके दर्मियान force of attraction या attractive force या vendor balance force होती है और kinetic energy इसकी कम होती है गैस के मुकाबले में जैसे जैसे नीचे आते जाएंगे, kinetic energy कम होती जाएगी और खतम भी हो जाएगी अच्छा, तो इसी लिए जो है इसका हमारे पास volume fix होता है liquid का volume fix होता है लेकिन इसकी भी shape fix नहीं होती क्यों? क्योंकि इसके दर्मियान भी molecules के दर्मियान distance है अच्छा, आप liquid को compress नहीं कर सकते gas को तो कर सकते हैं, लेकिन liquid को आप इतना जादा compress नहीं कर सकते incompressible होती है अच्छा, अब आगे जो बताया जा रहा है उसको study करते हैं आगे देखते हैं क्या कहा जा रहा है therefore liquid do not have fixed shape तो आपको पता है liquid की कोई fixed shape नहीं होती है जिस चीस में दालें उस चीस का हो जाएगा but fixed volume, volume fixed होता है जो कि मैंने आपको बता दिया the melting and boiling points of liquid are high high as compared to gas तो melting point और boiling point जो है वो liquid का high होता है यानि ज्यादा होता है gas का तो कम होता है, लेकिन liquid का high होता है क्यों क्योंकि इसके दर्मियान, molecules के दर्मियान force ज्यादा है अब वो force कम करने के लिए kinetic energy बढ़ानी पड़ेगी तो आपको ज्यादा temperature देना पड़ेगा और ज्यादा boiling point देना यानि temperature boiling point और melting point दोनो temperature पर डिपेंड करते है ठीक है अच्छा, आगे देखें, आगे आपको solid के बारे में बताए जा रहा है The molecules of solid have extremely low is यानि जो molecules होते हैं solid के ये जो हैं वो बहुत ही एक जुसरे के करीब करीब होते है देखने हैं आप कितने करीब करीब है इदर कहा जा रहा है के Low is energy is there for experience, strong attractive force and can not move freely but only have small vibration about mean position तो solid के जो molecules हैं इनके पास kinetic energy नहीं होती ये free move नहीं कर पाते क्योंकि बहुत ही ज्यादा force of attraction इनके दर्मयान होती है molecules के दर्मयान तो एक molecules दूसरे molecules को बहुत अच्छी तरीके से hold करके यानि पकड़के रखता है जिसकी वज़ा से इनके पास कोई kinetic energy नहीं होती है लेकिन इनके पास फिर भी vibrational energy होती है ये हलका हलका वाइबरेट करते हैं अपने ही mean position के इर्दगेर यानि ये ऐसे ऐसे आगे पीछे घूमते रहते हैं बिलकुल हलके हलके बहुत ज्यादा नहीं जीरो ही है हमारे पास solid के पास solid के पास जो kinetic energy वो 0 मान ली है अच्छा और gas के पास जो force of attraction है वो भी negligible 0 है ठीक है बहुत कम है तो 0 मान लेते हैं ठीक है अगर किसी के पास जो है वो 0.001 रुपीस है तो क्या वो लगपती होगा या करोरपती बलके वो कंगाल के लाएगा उसके पास कुछ भी नहीं है ठीक है इतना कम पैसा नहीं माना जाता हाँ अगर उसके पास 1,00,00 है तो फिर वो जो है थोड़ा अमीर है एक लाग है 10,000 है तो फिर थोड़ा अमीर है आदमी है ठीक है तो यहाँ पर यही बात आपको समझानी थी कि gas के molecules के दर्मियान कोई force नहीं होती है और liquid के molecules के पास कोई kinetic energy नहीं होती solid के molecules के पास कोई kinetic energy नहीं होती लेकिन liquid के molecules के पास kinetic energy भी होती है और force of attraction भी होती है तो यह बात उमीद करता हूँ आप समझ गए होंगे यही वज़ा होती है कि इनको आसानी से liquid और gas में तब्दील करा जाता है यही वज़ा होती है कि solid को फिर हम liquid में ले जा सकते हैं यह gas में कि अगर इसका melting point ज्यादा होता है solid का melting point ज्यादा होता है तो आप इसको जब melt करेंगे तो यह liquid बनेगा और ज्यादा temperature देंगे तो gas बन जाएगा अच्छा gas को जब आप जो है वो cool करेंगे यानि इसको जो फ्रीज करेंगे तो यह जो है वो liquid बन जाएगी और ज्यादा freeze करेंगे तो solid भी बन जाएगी ठीक है और यहाँ पर एक बात याद रखिएगा कि यह क्यों हो रहा होता है solid liquid gas क्यों बन रही होती है चीज़े क्योंकि इनके दर्मियान की force पर यह चीज़े depend करती है यानि आपने जो है वो solid को temperature देना शुरू किया यह मैंने temperature लगा दिया ठीक है तो molecules के दर्मियान जो kinetic energy है वो बढ़ती जाएगी उनको जो molecules है उनको energy मिलती जाएगी heat energy से तो फिर वो motion करने लगेंगे motion करते रहेंगे तो फिर यह liquid बन जाएगे और ज्यादा आपने temperature दिया तो यह gas बन जाएगे अच्छा अब आपने इसको cool करना शुरू किया ठीक है cooling process शुरू किया आपने यहाँ पर ठीक है gas को cool करना शुरू किया तो gas के molecules जो है वो उनके दर्मियान kinetic energy हलकी हो जाएगी force of attraction बढ़ जाएगी और वो liquid बन जाएगी अब यह और cool किया और जो है वो ज्यादा cooling की आपने इसको gas को तो यह solid बन जाएगी ठीक है क्योंके force of attraction और बढ़ जाएगी kinetic energy of molecules और कम हो जाएगी तो यही वज़ा है कि हम ice को यानि water को ice में convert कर सकते हैं पानी को ठीक है तो यह water होगा आप water को किस तरह solid में ले जाते यह जाते हैं आज इसमें कोल करके न यहानि उसको जो है आप minus में temperature देते हैं तो वो cool हो जाती है तो और इसे तरह से आप cream को ice cream बना सकते हैं cream होती है आपके पास उसे ice cream बनाने के लिए temperature में रखना पड़ता है यानि minus temperature में रखते हैं और इसी तरह से आप gas को compress भी करते हैं अच्छा आगे जो है वो आपको यही चीज बताई गई है का जा रहा है कि the states of a substance can be changed either by heating or by cooling it तो आप state कैसे change कर सकते है substance की उसको cool करके या heat करके अब मेरा एक सवाल है आपको आप से के मैंने जो है वो cool किया मेरे पास जो है वो cool किया मैंने जो है वो orange juice को ठीके orange juice को जो है मैंने cool किया तो यह जो है वो solid बनेगा या liquid बनेगा अभी मैंने आपको तरीके कार बता दिया था कि यह जो है वो liquid बनेगा या gas बनेगा यही चीज मैंने आपको पर समझा दी थी, कि जब आप इसको temperature देंगे, यानि इसको cool करेंगे, तो ये जो है इसके molecules के दर्मियान क्या होगा orange के जो molecules होगे यानि जो orange juice के जो molecules होगे liquid form में orange juice है तो liquid form में होगा ठीक है, जब आप इसको cool करेंगे, तो इसके जो molecules है, उसकी motion कम हो जाएगी ठीक है, molecules के motion कम हो जाएगी तो force of attraction बढ़ जाएगी तो force of attraction के बढ़ जाने से, ये जो molecules है वो आपस में एक दुस्ते के साथ चिपक जाएंगे इस तरह से ये solid बन जाएंगे अब इसी इस orange juice को जो है मैं इस orange juice को जो है, मैं क्या चाहता हूँ के ये जो है वो उड़ जाए, यानि gas बन जाए gas की form में चला जाए, तो मैं क्या करूँगा इसको cool करूँगा या heat करूँगा, तेक है मैं इसे heat करूँगा heat करूँगा, यानि heating process करूँगा इसको temperature देना शुरू करूँगा इसके molecules, यानि पहले से liquid form में है तो इसके molecules के दर्मियान motion बढ़ जाएगी और, यानि इसके जो molecules है, उनकी motion बढ़ जाएगी, kinetic energy जो है, वो और बढ़ेगी, तो ये जो है, वो और motion करने लगेंगे, तो येजीली जो गैस बन जाएगे, यहीं पर यह बात की जा रही है के on the other hand, when a solid substance is heated, जब solid के substance को जब आप heat करते हैं, यानि कोई भी substance हो, the molecules start to vibrate more and more strongly, तो molecules, जो है वो vibration शुरू कर देते हैं, यानि motion करना शुरू करते हैं, eventually the molecules vibrate more violently and their intermolecular force become weak as a result, material become a liquid, तो वोई process है जो मैंने बता है कि आपने heat करना शुरू किया, vibration बड़ी और vibration इतनी बड़ी कि motion करना शुरू कर दिया molecules ने, तो फिर जो है वो यह, जब motion करना शुरू कर देंगे तो यह liquid form में चले जाएंगे, तो यह इसके पीचे की science होती है, इंशालला आपको यहाँ पर बास समझ में आ गई होगी और अगर नहीं समझ में आओ तो पूछ ली जगा बता दूँगा अच्छा देखें, कोई भी चीज किस तरह से solid liquid gas में जाती है इसको देखें, आपके पास solid है उसको आपने heat किया, तो वो melt हो गिया यानि जब आपने उसमें heating दी solid को तो वो melt हो गिया लेकिन liquid को जो है आपने और ज्यादा heat किया तो वो boil, यानि जब आपने liquid को boil किया तो वो gas बन गिया यानि solid को जब आपने heat किया, तो वो melt हो गिया और liquid बन गया liquid को जब आपने boil किया तो वो gas बन गया ठीक है यहाँ पर यही बात आपको लिखके दी गई है नीचे अच्छा अब इसका उलट प्रोसेस भी होता है यानि यह जो औरेंच वाले graph आपको नजर आ रहा है औरेंच वाली diagram फिगर 7.3 में तो हमने solid को gas किस तरह बना किया गैस को जब हमने ठंडा किया तो वो क्या हो गया condensing हो गई ठीक है आमने पढ़ा तरह condensing उपर के gas को liquid बना लेना तो liquid बन गई ठीक है फिर liquid को क्या किया हमने और ज्यादा जो है वो freeze किया तो freezing से यह solid बन गई ठीक है अच्छा आप तो student यहाँ पर आपको चार्ट दिय लावा है ठीक है जिसमें आपके पास जो है वो मुक्तलिफ substance मौजूँद है pure substance ठीक है जिनका मुक्तलिफ जो है वो हमारे पास temperature है अच्छा बहुत से बच्चे का यह सवाल होता है कि sir वो ऐसा कौन सा जो है वो हमारे पास element है या substance है जो के हमारे पास metal भी होता है लेकिन liquid form में होता है तो वो जो है हमारे पास mercury होता है ठीक है यहां भी आपको यह लिखके दिया गया है यह सवाल अकसर पूछ लिया जाता है बच्चों से लेगिन बच्चे जो है इसका जवाब नहीं दे पाते तो यह आप चीज़ आपको लिखके भी दी विए same आप यहां से भी इस देखें हीलियम जो है इसका melting point है minus 272 और boiling point जो है वो minus 269 तो इससे भी आपके पास MCQs यह इससे भी आपस पूछा जा सकता है ठीक है इस से MCQs बन सकते है oxygen का जो आपके पास melting point है वो है minus 218 और boiling point जो है वो यानि कितने temperature पर यह boil हो जाएगा तो वो जो है आपके पास minus 183 है nitrogen का minus 191 अच्छा यह तमाम जो temperature है celsius में दिये हैं और boiling point जो है वो minus 177 और mercury जो के हमारे पास एक solid होता है लेकिन liquid form में पाए जाता है तो इसका जो है वो minus 29 और boiling point जो है इसका 276 है water का जो आपके पास melting point है वो 0 है और boiling point है वो 100 celsius है और iron का जो आपके पास melting point काफी ज्यादा है प्लस में है 2080 यानि 2080 और जो इसका boiling point है यह तो और भी ज्यादा है 3570 बहुत ज्यादा है बहुत ही ज्यादा diamond और ज्यादा होता है यानि इसका जो melting point है वो और ज्यादा होगा 4100 और boiling point 5400 अच्छा इसके पास है tungsten तो इसका जो boiling point से वो है melting point जो है वो आपके पास 3920 और boiling point 6500 तो अगर आप से कोई पूछ ले के कौन सा ऐसा substance है जिसका boiling point सबसे ज़्यादा कम होता है तो वो आप उसका नाम लेंगे minus 272 helium और boiling point भी इसी का सबसे ज़्यादा कम होता है minus 296 और अगर आप से कोई पूछ ले कि कौन सा ऐसा material है जिसका melting point बहुत ज्यादा है तो according to graph यानि जो according to chart दिया हुए इसके मुताबिक diamond का आपके पास ज्यादा है जो के है 4100 iron सबसे ज्यादा जो है उसके पास melting point नहीं होता यानि वो जो है वो जो है वो जो 2080 के temperature पे पिगल जाता है लेकिन अगर diamond को पिगलाना है तो double temperature देना पड़ेगा आपको iron के मुकाबले में जो के है 4100 4100 चीक है और इसका boiling point भी ज्यादा है 5400 अचा boiling point जो सबसे ज्यादा है इस graph के मुताबिक वो जो है आपके पास tungsten का है 6500 तो boiling point melting point में फरक आ सकता है किसी का boiling point जादा होगा तो किसी का melting point जैसे कि diamond का melting point तो ज्यादा है लेकिन boiling point कम है according to with respect to tungsten यानि tungsten के मताबिक ठीक है लेकिन tungsten के पास melting point तो कम है लेकिन boiling point जादा है अगर हम देखें with respect to diamond ठीक है तो यह हो गया आपके पास अच्छे यह mercury वाली जो मैंने आपको बात बताई only liquid metal जो है आपके पास यह है तो यहां पर helium के बारे में बताएगे है कि helium has lowest boiling and melting point as compared to other substance it solidifies only when it is cooled and compressed तो helium को जब ही आप क्या कर सकते हैं solidified यानि solid बना सकते हैं जबके आप इसे cool करें यानि बहुत ज्यादा temperature दे minus में cool करने के लिए अचा mercury जो है वो यहां लिखा भाए कि mercury is the only metal that is not solid at room temperature तो room temperature पर यह solid नहीं रहता liquid हो जाता है mercury जो है वो room temperature पर liquid बन जाता है यानि room temperature जो हमारे arm normal जो है वो room का temperature लिया जाता है जो के i think 27 जो है वो लेते हैं हम room temperature ठीक है तो यहां पर हमने यह चीजे कर ली ठीक है तो उमीद करता हूं यहां तक आपको समझ में आगिया होगा अगर कुछ नहीं समझ में आओ तो पूछ लीजे का इन्शालला मैं guide कर दूंगा तो गुरुप में आप हैट होना चाहे तो जो भी important material है वो आपको तुमाम चीजे गुरुप में मिल जाएंगी और lecture भी आपको गुरुप में मिल जाएंगी तो साल में की बार fees पे करनी है और इसी fees के अंदर आपको लाइफ test session होते है यूटूब पर उसके link भी मिल जाए करेंगे ठीक है ताकि आप लाइफ test session में भ योगी contact किस number पे कीजिएगा जो के आपको नजर आ रहोगा screen पर तो इस पर आप contact करेंगे तो आप से जो है वो contact हो जाएगा और फिर आपको जो है वो गुरुप में एट कर लिए जाएगा fees पे कनने के बार और यहां पर आखर में कहूंगा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर करिएगा bell icon जरूर प्रेस कीजिएगा self assessment के जो question है वो उपर से ही relate करते हैं जो कि हमने पड़ा है तो इंशालला यह आप खुद भी कर सकेंगे तो आगे जो है मैं आगे आने वाले topic में 7.3 है वो उसके उपर जो है हम अगली वीडियो में discussion करेंगे thanks for watching Allah Hafiz दूआ में याद करिएगा